Punctuation का ये paragraph, lesson number one, button button से लिया गया है इसमें writer Mr. Stewart के हवाले से बताते हैं Mr. Stewart looked embarrassed, Mr. Stewart हैरान दिखाए दिये अब हम इसकी punctuation की तरफ आते हैं जब भी हम English में कोई भी sentence start करें हम उसका first word capital write करते हैं तो हम Mr. का M capital कर देंगे और इसके बाद हम dot का use कर देंगे और जब भी sentence में किसी proper noun का जिकर हो तो हम उसका first letter capital last में लिखते हैं तो हम steward का S भी capital कर देंगे Mr. Stewart looked embarrassed, यहां तक writer की बात खतम हो जाती है तो इसलिए हम यहां पर full stop का use कर देंगे इसके बाद है I am afraid, मैं खौफ जदा हूँ तो यह writer खौफ जदा नहीं बलके किसने यह बात की है, he said यानिके Mr. Stewart ने की है तो यहां पर हम क्योंके Mr. Stewart के who, who अलफाज यूज़ कर रहे हैं इसलिए हम उसके अलफाज को inverted कामाज में लिखेंगे और क्योंके नया संटेंस स्टार्ट हो रहा है और inverted कामाज में हम first letter capital right करते हैं तो यहां पर हम I capital कर देंगे और I के फौरण बाद M यूज़ किया गया जो के I और M की contraction यानिके I और M का इकठा यूज़ किया गया इसलिए हम यहां पर I और M के दर्मियान apostrophe का यूज़ कर देंगे तो यहां पर I का यूज़ as pronoun हम हमेशा capital करते हैं तो I के बाद apostrophe M तो I am not at liberty to tell you that यहां तक Mr. Stewart की एक बात complete हो जाती है और इसे हम inverted commas यहां पर close कर देंगे he said उसने कहा यहां पर हम full stop का use कर देंगे यह Mr. Stewart की एक बात complete हो चुकी है वो अगली बात करते हैं however I assure you तो यहां पर हम inverted commas का दुबारा से start करेंगे और क्योंके नई बात start की गई है sentence नया start किया गया है तो हम H यानिके however का H capital कर देंगे however थोड़ा सा pause है इसलिए हम however के बाद comma use कर देंगे I as pronoun हम हमेशा capital ही write करते हैं यहां पर I capital आ जाएगा however I assure you तो यहां you के बाद भी एक छोटा सा pause है तो however I assure you the organization is of international scope तो यहां scope के बाद full stop होगा use और Mr. Stewart की यह बात भी complete हो चुकी है तो inverted comma हम close कर देंगे तो आप देख सकते हैं unpunctuated paragraph किस तरह का था और हमने punctuation इसकी किस तरह से की थैंक्स और वाचिंग स्टे कुनेक्टिड फार मोर वीडियो अलाहाफेज